अनेता थेड़ जवियत पंतप्रधान नरेंद्र मूदी एंच्वा परिक्षा पे चर्चा या कारी करमात परीक्षपे चर्चा के सात्वे संस्करण के अवसर पर हम सब के प्रेरना पुंच माननिय प्रधान मंत्री जी के सम्मान में स्वागत सम्भोधन हे तू आमंत्रित कर रहे हैं देश के शिक्षा, कौशल विकास और उद्यम शीलता मंत्री श्रीधरमेंदर प्रधान जी को नमस्कार मित्रों इस भव्य समारों में इस शिक्षा पर्व में मैं आप सभी के और से देश की शिक्षा परिवार के और से देश की लोकोप्रिय जननेता हम सभी के मारगदर्शक माननिय प्रधान मिंत्री सीर नरेंद्र मोदी जी का मैं हार दीग स्वागत करता हूँ मित्रोय हम सभी के परंशो भाग्या हैं आज की इस कारेकरम में जिनकी बारे में बरनन करते हुए हमारे एक नन्य अंकर ने कहा राष्ट सिल्पी ये सही बात है हमें एक उत्कृष्ट समय पे सब एकत्रित हुए हैं एक सही समय पे एकत्रित हुए हैं जब मान्य प्रदान मंत्री जी ने हम सभी के सामने एक लक्षे रखा है दो हजार सत्तालिस तक भारत को एक विकाशित देश बनाना है एक डेवलप नेशन बनानी है आप ही की नेत्रुतुएं बनेगा आप ही की कंदे पे बनेगा और इसलिए मैं इसको एक अजितिहासिक उश्यप कहता हूं परिक्षा पे चर्चा आज एक जनांदुलन का रूप ले चुका है प्रधान मंत्री जी समय निकालके ड्लीप प्रफट गुरु के नाते राश्ट्री सिक्षा निति की वेवारिक क्रियायनियन के लिए बच्चों की सामने सबसे जो एक चुनौती रहता है परिक्षा पर्दान मंत्री जी कहते हैं परिक्ष्या की परिक्ष्या ले डालो नीडर होके कॉन्फिडेंट होके हमारी अंदर एई सही मोटीवेशन आए कि हम परिक्ष्या को हराएं परिक्ष्या को विजय बनाएं तभी तो 2047 में विकसित भारत होगा मैं पुना माननिय प्रधान मंत्री जी को इस साथ वे एडिसन में सभेंट एडिसन में स्वागत करता हूँ आपकी सभी की और स्वागत करता हूँ बहुत बहुत धनेवाद माननिय मंत्री जी आपका हारदी का भार परिक्षा पे चर्चा कार्यक्रम की लोग प्रियता और इससे मिली सकारात्मक उर्जाने लाखों विद्यार्थियों शिक्षकों और अभिभावकों के दृष्टिकों को बदल कर रख दिया है इस परिवर्थन से प्रभावित होकर केंद्रे विद्याले संगठन दिल्ली संभाग के विद्यार्थियों एवं शिक्षकों ने एक भावपुन सुन्दर संगीत में प्रस्तुति तैयार की है आईए इस प्रस्तुति का अनंदले प्रस्तुत है परिक्षा पे चर्चा एंधम परिक्षा पे चर्चा या करेकरवा मधे पंतब्रधान नरेंद्र मूदी काय मारगदरिशन करताथ विद्यार्थ्याना शिक्षकान नाडी पालकाना याकड़े अपले लक्षा असेलाज एक छड़ासा ब्रेक ज्यून तो परेंत लगे स्परतियों याद